Namskar, Astrology pro चैनल में मैं दीपक लोहनी आपका हार्दिक स्वागत करता हूं। इस दुनिया में जो भी घट रहा है या घटने वाला है, सभी प्रकार की घटनाएं जो हमारे नौ ग्रह हैं उन्हीं के चाल पर निर्भर करता है। और कोई भी व्यक्ति आज के समय में अपनी डेट ऑफ बर्थ, टाइम और जन्म स्थान से अपनी कुंडली को जान सकता है या किसी ज्योतिष से बनवा सकता है। लेकिन वह व्यक्ति क्या करे जिसे इन चीजों के बारे में पता न हो, जिसे अपना जन्म समय का पता न हो, तो ऐसे व्यक्ति अपने बारे में कैसे जाने कि उनके जीवन में किस ग्रह के नकारात्मक प्रभाव मिल रहे हैं। क्या यह संभव बनता है कि बिगर कुंडली देखे भी हम अपने जीवन में कमजोर ग्रह के बारे में पता लगा पाए? आज इसी विषय पर चर्चा होगी कि हम जीवन में आने वाले लक्षणों से बिना कुंडली देखे कैसे पता लगाएं कि हमारे जीवन में किस ग्रह का नकारात्मक परिणाम प्राप्त हो रहा है, कौन सा ग्रह हमारे कुंडली में कमजोर अवस्था में है। तो उसके लिए आपको कुछ लक्षण जानने होंगे और आपको पता होनी चाहिए कि कौन से ग्रह से किस प्रकार के परिणाम प्राप्त होते हैं। तो आज उसी बारे में चर्चा करते हैं। उससे पहले अगर कोई दर्शक चैनल पर नए हैं, चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। तो चलिए शुरुआत करते हैं। सर्वप्रथम हम जानते हैं कि सूर्य ग्रह, अगर किसी व्यक्ति की कुंडली में सूर्य ग्रह कमजोर स्थिति में है या वह नकारात्मक परिणाम दे रहा है, तो आपके पास कुंडली न होने के बाद भी आप कैसे पता लगा सकते हैं। सूर्य ग्रह को सभी ग्रहों में राजा का दर्जा प्राप्त है। किसी भी जातक की कुंडली में सूर्य पिता का कारक माना जाता है। ऐसे कोई भी जातक जिनके जीवन में अपने पिता के साथ अनबन बनी रहती है या पिता के स्वास्थ्य के संबंधित परेशानी जीवन में हमेशा बनी रहती है, बहुत इलाज करने के बाद भी वह चीजें सही नहीं हो पा रही है, तो ऐसे व्यक्तियों को यह समझ लेना चाहिए कि उसकी कुंडली में सूर्य की स्थिति खराब बनी हुई है। तो ऐसे व्यक्तियों को सूर्य से संबंधित उपाय करने आवश्यक हो जाते हैं। वह व्यक्ति बिना कुंडली देखे भी यह जान सकता है कि उसकी कुंडली में सूर्य के नकारात्मक परिणाम प्राप्त हो रहे हैं। अब बात करते हैं, अगर किसी कुंडली में चंद्र ग्रह खराब स्थिति बनी हुई है, उसे इस बारे में पता ना हो, तो वह जो जीवन के लक्षण है उनसे यह जान सकता है। चंद्रमा को ज्योतिष शास्त्र में मन और मस्तिष्क का कारक माना गया है। जिस भी जातक की कुंडली में चंद्र की स्थिति खराब बनी है तो ऐसे व्यक्तियों का मन बहुत बेचैन रहता है। मस्तिष्क से संबंधित बीमारियों से ऐसा व्यक्ति परेशान रहता है। या फिर मां का कारक भी माना गया है चंद्र को, तो मां के साथ अनबन की स्थिति बन जाना या मां के स्वास्थ्य के संबंधित परेशानी हो जाना, यह भी चंद्रमा की कमजोर स्थिति को दर्शाता है। तो ऐसे में व्यक्ति को चंद्र से संबंधित उपायों को जरूर करना चाहिए। तो व्यक्ति इन लक्षणों से बिना कुंडली के यह जान सकता है कि उसके जीवन में चंद्र की कमजोर स्थिति बनी हुई है। बात करते हैं मंगल ग्रह। मंगल ग्रह को सभी ग्रहों में सेनापति का दर्जा प्राप्त है। मंगल ग्रह कुंडली या जीवन में कमजोर स्थिति में होते हैं तो ऐसे व्यक्तियों को साहस की कमी होती है और ऐसे व्यक्तियों के शत्रु भी बहुत ज्यादा होते हैं और प्रबल होते हैं। इसके साथ साथ ऐसा व्यक्ति स्वभाव से क्रूर और निर्दयी हो जाता है। यदि किसी जातक के जीवन में यह लक्षण दिखाई देते हैं तो उस व्यक्ति को मंगल से संबंधित उपाय करने चाहिए। यह आप लक्षण जो हैं बिना कुंडली देखे भी जान सकते हैं। तो आपको ऐसे अगर लक्षण दिखाई देते हैं किसी भी परिवार के सदस्य में तो आप उसे मंगल से संबंधित उपाय करने के लिए कह सकते हैं। बात करते हैं बुध ग्रह की। अगर बुध ग्रह की कुंडली में अगर खराब स्थिति बनी है तो ऐसे व्यक्तियों को बिना कुंडली देखे भी उसके लक्षणों से जान सकता है। बुध ग्रह किसी भी व्यक्ति के जीवन में बुद्धि और वाणी का कारक माना जाता है। जिन भी जातकों के जीवन में बुध की कमजोर स्थिति बनी हुई है, ऐसे व्यक्तियों को गणित को समझने में भी परेशानी का सामना करना पड़ता है। ऐसा व्यक्ति एकदम से गणित की बातें नहीं समझ सकता। ऐसा व्यक्ति दूसरों से बातें करने में भी असहज महसूस करता है और वाणी में रुकावट का सामना भी ऐसे व्यक्तियों को करना पड़ता है, चाहे वह तोतला हो या बोलने में रुक रुक कर बोलता हो या कोई भी बात करने में व्यक्ति संकोच करता है। इसके अलावा बुध की कमजोरी व्यक्ति में त्वचा संबंधित विकार भी उत्पन्न कर देते हैं। अगर त्वचा से संबंधित कोई रोग है तो भी बुध की खराब स्थिति को दर्शाता है। तो हमें यह लक्षण देखकर यह अनुमान लगा लेना चाहिए कि कुंडली में बुध की खराब स्थिति बनी हुई है। बात करें बृहस्पति ग्रह की। बृहस्पति ग्रह को सभी ग्रहों में गुरु का दर्जा प्राप्त है। ऐसे में जिन जातकों की कुंडली में बृहस्पति ग्रह की कमजोर स्थिति बनती है तो ऐसे व्यक्तियों को शिक्षा से संबंधित परेशानियों का सामना करना पड़ता है। शिक्षा प्राप्त करने में बाधाएं उत्पन्न होती हैं। कम उम्र में ही बाल झड़ने लगते हैं। इसके साथ व्यक्ति को धन से संबंधित अत्यधिक परेशानी हो जाती है, क्योंकि इसे धन का भी कारक ग्रह माना गया है। संतान उत्पत्ति से संबंधित आने वाली परेशानियों को भी देवगुरु बृहस्पति की खराब स्थिति दर्शाता है। इसके अलावा पीलिया रोग से संबंधित परेशानियों का भी सामना करना पड़ता है। तो ऐसे व्यक्तियों को देवगुरु बृहस्पति के उपाय करने चाहिए। बात करें अगर शुक्र ग्रह की, तो शुक्र ग्रह को भौतिक सुखों का कारक ग्रह माना गया है। अगर किसी जातक के वैवाहिक जीवन में समस्या उत्पन्न हो गई है तो इसका अर्थ है कि उस जातक का शुक्र ग्रह कमजोर है। साथ ही सब प्रकार के साधन होने के बाद जीवन में वह भौतिक सुविधाओं से दूर रहता है, वह भौतिक सुविधाओं का भोग नहीं कर पाता, तो यह भी शुक्र की खराब स्थिति को दर्शाता है। शुक्र की खराब स्थिति गुप्तांग संबंधित समस्याएं भी उत्पन्न कर देती है। अगर ऐसा किसी भी व्यक्ति के साथ यह लक्षण दिखाई देते हैं तो ऐसे व्यक्तियों को अपने कुंडली में शुक्र ग्रह के कमजोर होने का अनुमान लगा लेना चाहिए। तो ऐसे में ऐसे जातक शुक्र से संबंधित उपायों को कर सकते हैं। अब बात करते हैं शनि ग्रह की। शनि ग्रह एक पाप ग्रह माना जाता है। अगर जीवन में शनि की खराब स्थिति बनी होती है तो जातक का जीवन परेशानियों से भर जाता है। ऐसे जातकों को अत्यधिक कोशिश करने के बाद भी अपने कार्य में सफलता हासिल नहीं होती। साथ साथ इन जातकों पर कर्ज का बोझ बढ़ते जाता है। एक कर्ज खत्म नहीं होता कि दूसरे कर्ज लेने की स्थिति बन जाती है। अगर ऐसा किसी भी जातक के जीवन में हो रहा है तो उस जातक को यह अनुमान लगा लेना चाहिए कि उसके जीवन में शनि की स्थिति सही नहीं बनी है। तो ऐसे जातकों को शनि के उपाय करने चाहिए। बात करते हैं राहु ग्रह की। अगर किसी जातक की कुंडली में राहु ग्रह की खराब स्थिति बनी होती है तो ऐसा जातक अपने जीवन में विवेक से कोई भी फैसला नहीं ले सकता। ऐसे जातकों को शराब, जुए या अनैतिक कार्य की लत लग जाती है और साथ ही गलत तरीके से धन कमाने का ऐसे व्यक्तियों के मन में विचार आता है। अगर वह व्यक्ति कोई कुत्ता पालता है तो उस कुत्ते की अचानक ही मृत्यु हो जाती है, तो यह भी राहु के खराब होने की स्थिति को दर्शाता है। अगर ऐसा किसी भी व्यक्ति के जीवन में होता है तो उस व्यक्ति को अपने राहु ग्रह का उपाय करना अति आवश्यक हो जाता है। अब बात करते हैं केतु ग्रह की। केतु ग्रह का अगर किसी जातक पर प्रभाव होता है तो उस व्यक्ति को दर्द और मूत्र से संबंधित समस्याएं उत्पन्न हो जाती हैं। ऐसे जातकों के मन में हमेशा भ्रम की स्थिति बनी रहती है। ऐसे व्यक्ति हमेशा किसी भी ख्याल में खोए रहते हैं। अगर यह स्थिति किसी के जीवन में बनती है तो उस व्यक्ति को समझ लेना चाहिए कि उसकी कुंडली में केतु की स्थिति सही नहीं है।
तो ऐसे व्यक्तियों को केतु से संबंधित उपाय कर लेने चाहिए। तो यह एक जानकारी थी, क्योंकि बहुत से लोगों को यह पता नहीं होता है, उसकी जो बर्थ डिटेल की जानकारी है वह न होने की वजह से वह व्यक्ति अपनी कुंडली नहीं बना पाता और न उसे पता होता है उसके जीवन में किस ग्रह के नकारात्मक परिणाम उस व्यक्ति को मिल रहे हैं। तो उसके लिए वह व्यक्ति इससे आसानी से पता लगा सकता है कि उस व्यक्ति के जीवन में कौन से ग्रह के उसे नकारात्मक परिणाम प्राप्त हो रहे हैं और वह उस ग्रह के उपाय कर सकता है और अपने जीवन में आने वाली परेशानियों को कम कर सकता है। अब इनके जो उपाय हैं उसके बारे में अगर आप नहीं जानते हैं, इसके बीज मंत्र होते हैं। अगर आप बीज मंत्रों के बारे में नहीं जानते हैं तो मैं इसके इंड स्क्रीन में वीडियो लगा दूंगा, आप वहां जाकर उसे देख सकते हैं। आप वहां से भी उन बीज मंत्रों को देख सकते हैं। उसके अलावा और इन ग्रहों से संबंधित उपाय, दान आप क्या कर सकते हैं, इसका भी मैं इंड स्क्रीन में वीडियो लगा दूंगा, आप वहां जाकर उसे देख सकते हैं। तो यह जानकारी उन जातकों के लिए जो व्यक्ति स्वयं से यह पता लगाना चाहते हैं कि उसकी कुंडली में कौन से ग्रह की स्थिति खराब है, तो उसके बारे में मैंने आपको समझाने का प्रयास किया। उम्मीद करता हूं आप समझ गए होंगे और साथ ही आपको यह वीडियो और यह जानकारी अच्छी लगी होगी। आप इसी तरह मेरे साथ बने रहें और जो दर्शक चैनल पर नए हैं चैनल को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकन जरूर दबाइए, जिससे आगे आने वाली वीडियो का नोटिफिकेशन आपको प्राप्त हो। और आप कमेंट बॉक्स में जरूर लिखें आपको वीडियो कैसा लगा। धन्यवाद।